नमस्कार रादे रादे दोस्तों आप सभी का एक वैफिर से बहुत बहुत स्वागत है जिया दोस्तों आज हम फिर उपस्तित हैं एक महत्पून जानकारी के साथ आज की इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं कि इस दिन लगेगा इस साल का पहला शूर्य ग्रहन ग् से कर दें ताकि इसी प्रका की रोचक जानकारिया हम समय से आप तक पहुंचाते रहें तो आईए दोस्तों देद न करते वे वीडियो को शुरू करते हैं सबसे पहली और महत्पून बात की 30 अप्रेल को लगेगा साल का पहला शूर्य ग्रहन जी हैं दोस्तों साल 2022 का पहला सूर्य ग्रहन 30 अप्रेल यानि वैसाख अमावश्या के दिन लगने वाला है आपको बता दे कि जयात सूर्य ग्रहन अमावश्या तिधी कोई ही लगता है सूर्य और प्रिथ्वी के बीच चंद्रमा आने केकारण हमें शूर्य दिखाई नहीं देता है और इसे सूर्य ग्र पाटल pedir नहीं दिखेगे अब बात करते हैं कि सूरि क्या क्या करैं ऐसा माना जाता है कि सूरि ग्रहन के दिन खाने की चीजों पर तुलसी डालने से ये दुशित नहीं होती हैं. इसके अलावा आपको भगवान सूर्य की उपासना के लिए मंत्रजप या पाथादी करना चाहिए. मंत्रों का जाप करने से नकरात्मक सक्तियां दूर हो जाती हैे, इसके साथ ही धन-लाव, शान्ती और सम्रिधि के लिए भी मंत्रों का जाप करना अच्छा माल जाता है ये तो बात हो गई कि सूर्य ग्रहन के दिन क्या करना चाहिए अब बात करते हैं कि सूर्य ग्रहन के दिन भूल कर भी हमें कौन से कारे नहीं करने चाहिए सूर्य ग्रहन के समय पाचन सक्ति कमजोर हो जाती है इसलिए सूर्य ग्रहन के समय खाना बि इस दिन भगवान पे ही ग्रहन लगा होता है इस दिन सिर्फ अपने मन में ही भगवान का स्मरन करें और मन में ही भगवान को प्रात्ना करें जब ग्रहन समाप्त हो जाए इसके पश्चात आपको नहा कर ही कोई कारे करना चाहिए कहा जाता है कि ग्रहन लगने के बाद कितने प्रकार के नकरात्मक ठीजे होती है जो कि हमें हानी पहुचा सकती है इसलिए ग्रहन के बाद हमेशा नहा करही व्यक्ति को कोई कारे करना चाहिए या फिर भोजन करना चाहिए ये भी कहा जाता है कि अगर जिस दिन गरहन लगा हो उस दिन अगले दिन हमें दान अवश्य करना चाहिए ऐसा करना भी सुभ मान जाता है तो व्यक्ति को दान करना चाहिए तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हमने जाना कि गरहन लगने पर हमें क्या करना चाहिए और कौन से कारे हमें भूल कर भी नहीं करने चाहिए तो दोस्तों कैसी लगी हमारी आज की जानकारी अगर आप सभी को हमारे या वीडियो पसंद आया हो तो हमें कॉमेंट बॉक्स में बताएं और हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी न भूले धन्यवाद राधे राधे